हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे हिंदी कहानी आंदोलन के ऊपर और इससे जुड़े हुए प्रवर्तकों के ऊपर, और ये कहानी आंदोलन किस वर्ष में हुए थे उस वर्ष के ऊपर, और इन आंदोलनों से जुड़ी हुई कुछ पत्रिकाएँ हैं उन पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा कहानी की आलोचनात्मक पुस्तकें जो कि परीक्षाओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आज का ये वीडियो लेक्चर भी हर वीडियो लेक्चर की तरह महत्वपूर्ण होने वाला है। तो मैं यही उम्मीद करूँगा कि आखिर तक आप इस लेक्चर को सुनेंगे और जो भी नई चीज़ें आपके सामने आएँगी उसे अपने नोटबुक पर नोट करेंगे। हालाँकि इस लेक्चर को लेकर हमने बहुत पहले ही मन बनाया था कि कहानी आंदोलन पर एक वीडियो लेकर आऊँ, जिससे कि बहुत सारे आंदोलन जो छिटपुट हुए थे वो आपके क्लियर कॉन्सेप्ट के रूप में आ जाए। तो ये जो भी लेक्चर है UPTGTPGT Hindi और असिस्टेंट प्रोफेसर तथा इंटरव्यू के दृष्टिकोण से भी इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलते हम सीधे बात करते हैं लेक्चर के ऊपर। सबसे पहले हम देखें तो कहानी, उपन्यास और कहानी दोनों ही में ही कथा तत्व विद्यमान होता है। कई बार उपन्यास और कहानी दोनों को मिलाकर कथा साहित्य नाम दिया जाता है। तो ये भी ध्यान में रखिए कि कथा साहित्य में ये दोनों विधाएँ आती हैं। तो उपन्यास और कहानी दोनों में कथा तत्व विद्यमान होता है। अतः प्रारंभ में लोगों की यह धारणा थी कि उपन्यास और कहानी में केवल आकार का ही भेद है, लेकिन अब यह धारणा निर्मूल हो चुकी है। वास्तव में कहानी में जीवन के किसी एक अंग या संवेदना की अभिव्यक्ति होती है, जबकि उपन्यास में जीवन की समग्रता का अंकन किया जाता है। ठीक उसी तरीके से ये अंतर है जैसा कि आपने पढ़ा है महाकाव्य और खंड काव्य के रूप में। ठीक है, कुछ कुछ वही अंतर यहाँ पर भी दिखाई पड़ रहा है कि एक में जीवन की समग्रता का चित्रण किया गया है और दूसरे में जीवन के किसी एक अंग या हिस्से की अभिव्यक्ति की गई है। तो कहानी की मूल आत्मा एक संवेदना एक या एक प्रभाव है। पश्चिमी विचारक हेमिंगटन के अनुसार कम से कम शब्दों में एक विशिष्ट प्रभाव को प्रकट करना ही कहानी है। अगर आपसे कोई पूछे कि कहानी क्या है तो आप ये कह सकते हैं कि जब भी हम कम से कम शब्दों में एक विशिष्ट प्रभाव को प्रकट करते हैं तो वो कहानी कहलाती है। इसी तरीके से अज्ञेय ने भी इस पर अपना विचार अभिव्यक्त किया है कि कहानी एक सूक्ष्मदर्शी यंत्र है जिसके नीचे मानवीय अस्तित्व के दृश्य खुलते हैं।
तो इस परिभाषा को भी ध्यान में आप रखिए। हो सकता है कि कथन के तौर पर परीक्षा में पूछा जा सके कि कहानी एक सूक्ष्मदर्शी यंत्र है जिसके नीचे मानवीय अस्तित्व के दृश्य खुलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अज्ञेय की रचनाओं को आप पढ़ेंगे तो इनके ऊपर अस्तित्ववाद का भी प्रभाव दिखाई पड़ता है, तो इस परिभाषा में भी कुछ वही चीज़ दिख रही है। तो इन दोनों को ध्यान में रखिए। बाकी बात करते हैं एक चार्ट के माध्यम से हम देखने का प्रयास करेंगे कि कौन-कौन से कहानी आंदोलन हुए हैं, इनके प्रवर्तक कौन-कौन से हैं और ये आंदोलन किस वर्ष में हुए थे और इनसे जुड़ी हुई पत्रिकाएं कौन सी हैं। तो आप देखेंगे कि मोटे तौर पर आज़ादी के बाद कुल सात कहानी आंदोलन हुए थे, जिसमें कि पहला कहानी आंदोलन जो है वो है नई कहानी। इसके प्रवर्तक के तौर पर राजेंद्र यादव, मोहन राकेश और कमलेश्वर का नाम आता है और ये आंदोलन 1956 ईस्वी में शुरू हुआ था। दूसरा कहानी आंदोलन है अकहानी, जिसको कि हम समकालीन कहानी भी कहते हैं, जिसके प्रवर्तक हैं गंगा प्रसाद विमल, जिसका वर्ष है 1960। और गंगा प्रसाद विमल जो कि समकालीन कहानी का रचना विधान नाम से एक बुक भी लिखा था, तो इस बुक को भी ध्यान में रखिए। बड़े संयोग की बात है कि गंगा प्रसाद विमल को साक्षात जीवित रूप में देखने का मौका मिला है, इनसे बातचीत करने का भी मौका मिला है और इनसे पढ़ने का भी मौका मिला है। जेएनयू में ये प्रोफेसर भी थे और उस जमाने में अकहानी यानी कि समकालीन कहानी के प्रवर्तक के तौर पर भी थे। और दुर्भाग्यवश इनका निधन श्रीलंका में सन 2019 में हुआ था, 80 वर्ष की उम्र में एक्सीडेंट के तौर पर हुआ था। तो बस आपको ध्यान में रखना है कि अकहानी के प्रवर्तक के तौर पर गंगा प्रसाद विमल है, जिसको कि समकालीन कहानी भी कहा जाता है। इसका समय 1960 है और कई बार इसको हम किताबों में पढ़ते हैं साठोत्तरी कहानी, तो इसको भी आप अकहानी से ही जोड़कर देख सकते हैं। तो नई कहानी आपका क्लियर हो गया होगा कि 1956 में राजेंद्र यादव, मोहन राकेश और कमलेश्वर ने इसका प्रवर्तन किया था। अकहानी का समझ ही गए आप कि गंगा प्रसाद विमल है। इसके बाद जो कहानी आंदोलन आता है सचेतन कहानी, इसके प्रवर्तक के तौर पर हैं महीप सिंह और यह 1964 में आंदोलन चला था और इसका संबंध है आधार पत्रिका से। तो ये छोटे-छोटे तथ्य हैं जिनको कि ध्यान में आपको रखना है। सचेतन कहानी के बाद सहज कहानी आंदोलन शुरू हुआ, जिसके प्रवर्तक के तौर पर हैं अमृत राय। अमृत राय जो कि प्रेमचंद के पुत्र हैं और इन्होंने कहानी आंदोलनों में सहज कहानी नाम से एक आंदोलन चलाया जो कि सन उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में चला था और इससे जुड़ी हुई जो पत्रिका थी नई कहानियां नाम से एक पत्रिका उस समय प्रकाशित हुआ करती थी, उसका संबंध है सहज कहानी से।
सहज कहानी के बाद समांतर कहानी आंदोलन शुरू हुआ, जिसके प्रवर्तक कमलेश्वर हैं उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, और इस आंदोलन से दो पत्रिकाएं जुड़ी हुई थी, धर्मयुग और सारिका। तो अगर धर्मयुग और सारिका पूछ दिया जाए तो तुरंत आपके दिमाग में कमलेश्वर का एक बार चित्र आना चाहिए, जिन्होंने कि समांतर कहानी का प्रवर्तन किया था, कहानी आंदोलन को चलाया था। ध्यान में रखने वाली बात यह है कि कमलेश्वर आप देख रहे हैं कि नई कहानी में भी हैं और समांतर कहानी में भी है। हो सकता है कि परीक्षाओं में सवाल पूछ लिया जाए कि कौन ऐसा लेखक है जो कि दो कहानी आंदोलनों से जुड़ा हुआ है। तो साक्षात तौर पर आप देख रहे हैं कि कमलेश्वर एक ऐसे कहानीकार हैं या फिर लेखक हैं जिनका संबंध नई कहानी से भी है और समांतर कहानी से भी है। कमलेश्वर की एक बड़ी फेमस पुस्तक रही है नई कहानी की भूमिका। ठीक है, जब हम आलोचनात्मक किताबों पर बात करेंगे तो आपको बताएंगे, यहाँ पर आप नोट भी कर लीजिए, नई कहानी की भूमिका नाम से काफ़ी फेमस इनकी पुस्तक है, परीक्षाओं में पूछी भी जाती रही है। तो समांतर कहानी आप समझ गए। इसके बाद जो कहानी आंदोलन शुरू हुआ उसका नाम है सक्रिय कहानी, जिसके प्रवर्तक के तौर पर थे राकेश वत्स, जिसका वर्ष है उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में, और इस कहानी आंदोलन से मंच नामक एक पत्रिका जुड़ी हुई है। आखिरी जो कहानी आंदोलन चला उसका नाम है जनवादी कहानी, और इसमें बहुत सारे लोगों का नाम जुड़ा हुआ है, इसलिए प्रवर्तक यहाँ पर नहीं कोई स्पष्ट है। ये कहानी आंदोलन शुरू हुआ था सन उन्नीस सौ बयासी में। आपने यहाँ पर देखा कि जो भी कहानी आंदोलन चले थे वो बहुत लंबे समय तक नहीं चले थे। आप देख रहे हैं कि चार-चार वर्ष के अंतराल पर ये सारे आंदोलन चले हुए हैं। तो बस आपको इनका थोड़ा सा ध्यान रखना है कि पहले कौन आएगा, नई कहानी, अकहानी, सचेतन कहानी, सहज कहानी, समांतर कहानी, सक्रिय कहानी, फिर जनवादी। तो आप कोई फार्मूला भी बना सकते हैं, ठीक है। कई इसमें N S S, N A triple S, या यहाँ पर आप देख रहे हैं कि चार एस है। अब इन एस को ध्यान में रखना है कि सबसे पहले कौन है। तो परीक्षाओं में देखिए, अगर हम अकहानी को साठोत्तरी भी मान लें तो उस साठोत्तरी में ये सारे नीचे वाले आ जाएंगे। लेकिन अगर क्रम से पूछ लिया जाए कि सचेतन, सहज, समांतर, सक्रिय का क्रम बताइए, तो इस क्रम को जरूर ध्यान में रखिए कि सबसे पहले सचेतन है, फिर सहज है, फिर समांतर है, फिर सक्रिय है। ठीक है, तो फार्मूला आप बना सकते हैं इस तरीके से याद करने के लिए। बाकी इनका जो आंदोलन का समय रहा है चार चार वर्ष रहा है, यानी कि उन्नीस सौ छप्पन से शुरू हुआ, फिर 1960 में नया आंदोलन आया, चौंसठ में नया फिर आया, फिर अड़सठ में, बहत्तर में, उन्यासी में, बयासी में। तो इसी तरीके से आ, कहानी आंदोलन चले और परीक्षाओं में एक दो सवाल जरूर इस टॉपिक से पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल आप ध्यान में रखिए। इस मैप को आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है।
तो हम और आगे थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब ढंग से पढ़ते हैं। नई कहानी, नए कहानीकारों ने जीवन को यथार्थ रूप में देखने समझने का प्रयास किया। नई कहानी भोगे हुए यथार्थ से जुड़ी है। कई बार प्रवृत्ति मूलक सवाल पूछ लिए जाते हैं, तो यहाँ पर ये भोगे हुए यथार्थ आपको विकल्प में मिल जाता है कि किस कहानी आंदोलन से जुड़ा हुआ है। भोगे हुए यथार्थ को मेन में रखा गया है और अधिक प्रामाणिकता पर जोर दिया गया है। यह है नई कहानी। आधुनिक मानव के जीवन को विविध कोणों से देखकर उसका सही परिप्रेक्ष्य में चित्रण करने का प्रयास इन कहानीकारों ने किया था। तो जैसे मैं नई कहानी कर रहा हूँ तो आपके दिमाग में सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी आ गया होगा। इसके अलावा राजेंद्र यादव, मोहन राकेश और कमलेश्वर का भी नाम आ गया होगा। चलते हैं आगे बात करते हैं। नामवर सिंह के अनुसार, नामवर सिंह ने कहानी नई कहानी नाम से एक पुस्तक लिखी थी, जिस पर कि हमने बहुत पहले एक वीडियो लेक्चर में बात किया था। नई कहानी, कहानी नई कहानी नाम से इन्होंने एक बुक लिखी थी। उसी में से ये उठाया गया है कि अभी तक जो कहानी सिर्फ कथा कहती थी या कोई चरित्र पेश करती थी अथवा एक विचार को झटका देती थी, वह जीवन के प्रति एक नया भावबोध जगाती है। तो हो सकता है कि इतना दूर कोटेशन पूछ लिया जाए, कोटेशन लंबा है तो तोड़ तोड़ कर इसको अपने दिमाग में आप रख सकते हैं। आगे वे लिखते हैं कि नई कहानी में विषयों की विविधता के साथ साथ शिल्प का नयापन भी विद्यमान है। ठीक है, उसमें प्रभावान्विति पर इतना जोर नहीं है जितना जीवन के संश्लिष्ट खंड में व्याप्त संवेदना पर है। नया कहानीकार किसी दार्शनिक, सामाजिक अथवा राजनीतिक विचारधारा से प्रतिबद्ध न होकर विशुद्ध अनुभूति की सच्चाई और विषय की यथार्थता के प्रति प्रतिबद्ध होता है। तो ये कोटेशन लंबा है और इस कोटेशन को आप कई वाक्यों में तोड़ तोड़ कर याद कर सकते हैं, जिससे कि किसी भी तरीके से प्रश्न आए तो आपका आंसर गलत नहीं होना चाहिए। नामवर सिंह का मानना था कि ये जो नई कहानी है ये सिर्फ कथा नहीं कहती है, बल्कि जीवन के प्रति एक नया भावबोध जगाती है और नई कहानी में विषयों की विविधता के साथ साथ जो शिल्प है, कहने की जो शैली है, उसमें भी नयापन है और जीवन की संवेदना को केंद्र में रखा गया है, अनुभूति की सच्चाई पर जोर दिया गया है। ठीक है, कमलेश्वर भी नई कहानी पर बातचीत की है और इनकी पुस्तक के बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले बातचीत भी किया कि नई कहानी की भूमिका नाम से इन्होंने बुक लिखी थी और इनका कोटेशन है कि पुरानी और नई कहानी के बीच बदलाव का बिंदु है नई वैचारिक दृष्टि। आप देख रहे हैं यहाँ पर कि नामवर सिंह लिख रहे हैं कि नया कहानीकार किसी दार्शनिक, सामाजिक अथवा राजनीतिक विचारधारा से प्रतिबद्ध न होकर विशुद्ध अनुभूति की सच्चाई पर है। लेकिन यहाँ पर आप कमलेश्वर देख रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर पुरानी और नई कहानी के बीच कोई बदलाव यानी परिवर्तन का बिंदु खोजा जाए तो वो है नई वैचारिक दृष्टि। तो यही अंतर आपको ध्यान में रखना है। कमलेश्वर का मानना है कि वैचारिक दृष्टि के कारण ही पुरानी और नई कहानी में अंतर है। तीसरे आलोचक हैं डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त। इनका मानना है कि नई कहानी का सबसे बड़ा वैशिष्ट्य है कथा तत्व का ह्रास तथा कथा तत्व का ह्रास। नया कहानीकार कथानक को महत्व नहीं देता है। गणपति चंद्रगुप्त का मानना है कि सबसे बड़ी विशेषता यही है कि जो पुरानी कहानियों में कथानक इंपॉर्टेंट होता था, वो नई कहानियों में कथानक खत्म हो गया, कोई उसका महत्व ही नहीं है। तो इन तीनों आलोचकों को ध्यान में रखिए। आगे भी कुछ आलोचक हैं। मार्कंडे के अनुसार, संयोग से मार्कंडे पर हमने एमफिल का काम किया हुआ है, शोध किया है। तो मार्कंडे के अनुसार, मार्कंडे की एक किताब है कहानी की बात, इसको भी आप नोट कर लीजिए, कहानी की बात, जो कि समकालीन कहानीकारों की जो आलोचना दृष्टि रही है कहानी के प्रति, उस पर संपादित ये बुक है। उसमें मार्कंडे भूमिका में लिखते हैं और मार्कंडे अपने जो कहानी समग्र इनका संचयन है उसमें भी अलग-अलग जो आठ कहानी संग्रह है उनकी भूमिकाएँ लिखी हैं। तो उसी में से एक कोटेशन उठाया गया है कि नई कहानी से हमारा मतलब उन कहानियों से है जो सच्चे अर्थों में कलात्मक निर्माण है, जो जीवन के लिए उपयोगी हैं और महत्वपूर्ण होने के साथ ही उसके किसी न किसी नए पहलू पर आधारित है। तो यहाँ पर मार्कंडेय का मत कहना है कि नई कहानी से हमारा मतलब उन कहानियों से है जो सच्चे अर्थों में कलात्मक निर्माण है, जो जीवन के लिए उपयोगी है और महत्वपूर्ण होने के साथ साथ किसी नए पहलू पर आधारित है। ठीक है, तो ये मार्कंडेय का कोटेशन है, इसको ध्यान में रखें। आगे हम चर्चा करें अगले कहानी आंदोलन पे, तो उसमें अकहानी आंदोलन जिसकी शुरुआत 1960 में हुई, ऐसे कथाकार सामने आए जिन्होंने कहानी के स्वीकृत मूल्यों के प्रति निषेध व्यक्त करते हुए अपने स्वतंत्र अस्तित्व की घोषणा की। निर्मल वर्मा को इस कहानी आंदोलन का प्रवर्तक माना गया है, प्रवर्तन करने का श्रेय दिया जाता है, लेकिन हमने इसके ऊपर पढ़ा है कि इससे गंगा प्रसाद विमल का संबंध जुड़ा हुआ है। ठीक है, यहाँ पर निर्मल वर्मा को इसलिए रखा गया है क्योंकि इसी समय इनकी एक कहानी संग्रह आई थी, जिसका नाम है परिंदे, जिसको कि नामवर सिंह ने नई कहानी की पहली कृति माना हुआ है। तो इस अकहानी आंदोलन के प्रमुख लेखकों में निर्मल वर्मा का नाम लिया जा सकता है, लेकिन जब भी अकहानी आंदोलन की प्रवर्तक के तौर पर नाम पूछा जाएगा तो वहाँ पर गंगा प्रसाद विमल का नाम आएगा। बाद में अकहानी को ही समकालीन कहानी भी कह दिया गया है और इसके अलावा इसका नाम रख दिया गया है साठोत्तरी। ये छोटे-छोटे जो यहाँ पर टर्निंग पॉइंट्स हैं, इनको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आगे सचेतन कहानी, जो कि सन उन्नीस के आसपास में महीप सिंह द्वारा इसका परिवर्तन किया गया। सचेतन कहानी में वैचारिकता का विशेष महत्व दिया गया है। वैचारिकता को सचेतन कहानी में विशेष महत्व दिया गया है। ठीक है, इसके बाद समांतर कहानी आंदोलन के जो प्रवर्तक रहे हैं कमलेश्वर, और लगभग समानांतर कहानी का प्रवर्तन इन्होंने ही किया, जिसका कि हमने टेबल बनाकर आपको दिखाया ही। समांतर कहानी में निम्न मध्य वर्ग, निम्न वर्गीय समाज की स्थितियों, विषमताओं एवं समस्याओं का खुलकर चित्रण हुआ है। सारिका पत्रिका ने इस प्रकार की कहानियों का एक आंदोलन खड़ा किया। तो मुख्य रूप से कहानी आंदोलन से सवाल प्रवर्तकों से पूछ लिया जाता है, वर्ष से पूछ लिया जाता है, कई बार प्रवृत्तियों पर पूछ लिया जाता है, जैसे कि समांतर कहानी कमलेश्वर की कहानियों को आम आदमी की कहानी भी माना जाता है। आगे आपको अभी तथ्य मिलेगा। ठीक है, कई बार इनको कस्बे का भी लेखक माना जाता है, कस्बे, कस्बाई जीवन पर आधारित इन्होंने कहानियां लिखी हैं और सारिका पत्रिका का इन्होंने संपादन किया था और समांतर कहानी से इसका जुड़ाव है। जैसा कि हमने अभी बताया कि साठोत्तरी कहानी को गंगा प्रसाद विमल प्रारंभ में समकालीन कहानी के नाम से पुकारते हैं, बाद में ही जल्दी ही उन्होंने अकहानी की भी व्याख्या करना शुरू कर दिया। गंगा प्रसाद विमल ने लिखा कि अकहानी किसी तरह के मूल्यों की रक्षा करती हुई या आग्रह रखती हुई नहीं चलती है, उसके लिए पुराने मूल्यों का टूटना कोई महत्वपूर्ण बात नहीं है। 1960 के बाद की कहानी मानव विश्वास की आदर्श कहानी नहीं है, बल्कि वह मनुष्य मस्तिष्क के भीषण संकट बोध की यथार्थ प्रतीति की कहानी है, जो मानव पीड़न को इसलिए व्यक्त नहीं करती कि वह कोई प्रदर्शनीय प्रसंग है, बल्कि वह यथार्थ का भोग है। तो आप देख रहे हैं कि गंगा प्रसाद विमल साठोत्तरी कहानी समकालीन कहानी के तौर पर यहाँ पर उनका नाम लिया जा रहा है, तो बिल्कुल इसको ध्यान में रखिए। आगे बात करें महीप सिंह के ऊपर। महीप सिंह के आधार पत्रिका के सचेतन कहानी विशेषांक में सचेतन कहानी आंदोलन का आरंभ माना जाता है, यानी सचेतन कहानी का आरंभ महीप सिंह ने किया था सचेतन कहानी विशेषांक नाम से, जो कि आधार पत्रिका में ये संपादित हुआ था। डॉक्टर महीप सिंह ने इसमें लिखा कि सचेतन एक दृष्टि है जिसमें जीवन जिया भी जाता है और जाना भी जाता है। तो आप देख रहे हैं कि महीप सिंह का मानना, जो सचेतन नाम उन्होंने दिया है, थोड़ा सा यूनिक नाम आप सभी को भी लग रहा होगा, और जो बच्चे नए अभी पढ़ रहे होंगे कहानी आंदोलन को, तो महीप सिंह का मानना है कि सचेतन एक दृष्टि है जिसमें जीवन जिया भी जाता है और जाना भी जाता है। आगे बात करें सहज कहानी के ऊपर। सहज कहानी के संबंध में अमृत राय ने लिखा है कि कहानी का लक्ष्य अपने कहानीपन को न खोकर जीवन की प्रस्तुति सहज रूप में करते हुए जीवन के कटु सत्यों और व्यवस्था की भ्रष्टता को उजागर करना है। अमृत राय ने सहज कहानी आंदोलन नई कहानियां पत्रिका से आरंभ किया, जैसा कि हमने टेबल में बताया था। कमलेश्वर ने अकहानीकारों के भोगवादी प्रवृत्ति का विरोध करते हुए धर्मयुग में अय्यास प्रेतों का विद्रोह, ध्यान में रखना है यहाँ पर कि धर्मयुग पत्रिका में, सारिका में नहीं बल्कि धर्मयुग में उन्होंने इस बात को लिखा कि अय्यास प्रेतों का विद्रोह शीर्षक से एक लेख प्रकाशित करवाया था। समांतर कहानी आंदोलन में आम आदमी को प्रतिष्ठित करने पर बल दिया गया है। ठीक है, तो समांतर कहानी कमलेश्वर से जुड़ा हुआ है और जैसा कि हमने चर्चा भी किया कि इसमें आम आदमी को केंद्र में रखा गया है। समांतर कहानी आंदोलन का सूत्रपात सारिका पत्रिका के माध्यम से हुआ है। इसके बाद जो आंदोलन चला उसका नाम है सक्रिय कहानी। राकेश वत्स ने मंच पत्रिका द्वारा सक्रिय कहानी का प्रवर्तन किया। राकेश वत्स ने लिखा है, सक्रिय कहानी का सीधा और स्पष्ट मतलब है कि चेतना, चेतनात्मक ऊर्जा और जीवंतता की कहानी। यानी कि आप देख रहे हैं सक्रिय का मतलब एक्टिव, जो बहुत एक्टिव रहता है इसको कहा जाता है कि बहुत सक्रिय है। अब यहाँ पर राकेश वत्स जो कि इस कहानी आंदोलन से जुड़े हुए हैं, उनका मानना है कि सक्रिय कहानी का सीधा और क्लियर जो मतलब है कि चेतनात्मक ऊर्जा और जीवंतता की कहानी। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिए। आगे एक आंदोलन चला, जनवादी कहानी आंदोलन। इसका सूत्रपात दिल्ली में हुआ, जनवादी लेखक संघ, जिसको कि हम जलेस भी कहते हैं। इसका प्रथम राष्ट्रीय अधिवेशन दिल्ली में हुआ था और जैसा कि बताया गया उन्नीस सौ बयासी में। एक चीज और आपको ध्यान में रखना है कि जलेस की तरह ही एक प्रलेस नाम की संस्था थी। आप कमेंट्स कर कर जरूर बताएंगे कि प्रलेस की स्थापना कब हुई थी, कहाँ हुई थी, ठीक है, और इसका पूरा नाम क्या है। तो जब आप प्रलेस को समझ जाएंगे, उसी का ये छोटा दूसरा रूप है जलेस। ठीक है, तो जनवादी कहानी आंदोलन का सूत्रपात दिल्ली में हुआ।
और इसका जो मेन मकसद था कि यह वैचारिक धरातल पर जनवादी कहानी मार्क्सवाद को आधार बनाकर चलती है। इसमें मुख्यतः किसानों, मजदूरों, पीड़ितों, दलितों और असहायों का जीवन संघर्ष चित्रित किया जाता है। तो जनवादी शब्द में ही छिपा हुआ है कि इसमें किसान, मजदूर, पीड़ित, ऐसा नहीं है कि पहली बार इनको केंद्र में रखा गया है किसान, मजदूर, दलित, पीड़ितों को। इससे पहले भी आपने तमाम आंदोलनों को देखा होगा जिसमें कि प्रगतिवाद का नाम लिया जा सकता है। आगे हम और चर्चा करें तो फिर से वही टेबल हमने आपके सामने प्रस्तुत किया है ताकि आपका दोबारा से रिवाइज हो जाए कि कौन से कहानी आंदोलन कब चला, उसके प्रवर्तक कौन है और उससे जुड़ी हुई कौन-कौन सी पत्रिकाएं हैं। अब हम कहानी से संबंधित आलोचनात्मक किताबों को देख लेते हैं। कुछ किताबें हैं जो कि परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, जिसमें कहानी नई कहानी नामवर सिंह की, नई कहानी की भूमिका कमलेश्वर, एक दुनिया समानांतर राजेंद्र यादव, हिंदी कहानी अंतरंग पहचान रामदरस मिश्र, हिंदी कहानी का इतिहास गोपाल राय, कुछ कहानियां कुछ विचार विश्वनाथ त्रिपाठी, नई कहानी संदर्भ और प्रकृति देवी शंकर अवस्थी, हिंदी कहानी का विकास मधुरेश और हिंदी कहानी प्रक्रिया और पाठ सुरेंद्र चौधरी ने लिखी है। तो अगर आप हिंदी कहानी पर पढ़ना चाहते हैं और विस्तार से अध्ययन करना चाहते हैं तो इन किताबों को ज़रूर आप देखिए, लाइब्रेरी से पढ़ सकते हैं और या फिर चाहें तो इसको खरीद कर भी पढ़ सकते हैं। जो बच्चे शोध कर रहे हैं उनके लिए तो ये किताब इम्पोर्टेंट है ही, और जो बच्चे और अच्छा ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं वो भी इसको पढ़ सकते हैं। मेरे बताने की एक ही मंशा थी कि आप जो भी कहानी आंदोलन, प्रवर्तन के वर्ष और पत्रिकाओं से जुड़ी हुई चीज़ों को तो समझें ही, और कहानी के अंतर्गत जो भी आलोचनात्मक काम किए गए हैं उनको भी समझ जाए, क्योंकि हम तमाम विधाओं को पढ़ते हैं और आलोचना को भी पढ़ते हैं तो पता नहीं चलता है कि अगर कोई आपसे पूछ दे कि हिंदी कहानी पर लिखी गई पांच आलोचनात्मक किताबों का नाम बताओ तो मुश्किल हो जाती है। यहाँ पर अब आपको मुश्किल नहीं होगी, आप इन किताबों को भी वहाँ पर बता सकते हैं। तो उम्मीद है कि आज का ये पूरा लेक्चर जो कि कहानी आंदोलन पर आधारित था आपको समझ में आ गया होगा, बहुत सारी चीज़ें क्लियर भी हो गई होंगी। तो कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए और जो भी प्रश्न पूछा गया था उसका आंसर भी कमेंट्स।